आज 28 एपरिल, आज के दिन तक अभी तक जो है 543 केस थे और लास्ट 24 गंटे में बाराख नए केस आमको मिले हैं और कुल पॉजिटिव केसे 555 केसे कुल केस हुए हैं लास्ट 24 गंटे में हमारे सूरत में अभी तक बृत्यू संक्षया 0 है और कुल बृत्यू की संक्षया 19 है जो डिस्चार्ज हुए हैं वो अभी तक 19 डिस्चार्ज हुए हैं और आज आनंद के साथ आपको ये कहना अच्छा लग रहा है कि अभी दूसरे 17 लोग उनका जो रिपोर्ट है वो दूसरी बार नेगेटिव आया है तो ये जो दूसरे 17 लोग है वो भी डिस्चार्ज होंगे तो इससे हमारा जो डिस्चार्ज का रेट है जिसको हम रिकवरी रेट कहते हैं उसमें एक बढ़ोतरी होगा और उससे जो है सबको ये विश्वास बैठेगा कि कोरोना से काफी लोग रिकवर होते हैं और कुछी लोगों का ये प्रॉब्लम हो सकता है जो को मॉर्बिड और एजिट पेशेंट है जो पॉजिटिव केसेस हैं अगर उसको जोन वाईज देखा जाए तो हमारे लिंबायत जोन में 223 सबसे ज़्यादा लिंबायत जोन में हमको केसेस मिले हैं और उसके बाद अगर सबसे ज़्यादा कोई जोन में है तो वो सेंट्रल जोन में 82 है उसके अगर कोई जोन में है तो वो बराचा A में है और उसके बाद जो है कतार गाम में 60 है उधना में 47 है और हमारा बराचा B में 10 है रांदेर में 37 है और अठवा में 19 है सबसे कम केसेस बराचा B और उसके बाद कम केसेस हमारे अठवा जोन में है और उससे कम केसेस हमारा रांदेर जोन में है जो परिक्षण हुआ है टेस्टिंग हुआ है उसमें अगर देखा जाए तो अभी तक 10,458 सैंपल लिए गये हैं और उसमें 555 पॉजितिव आये हैं 9,873 नेगेटिव आये हैं आपको यह हम कहना चाहेंगे के सूरत में जो टेस्टिंग हो रहा है वो काफी टेस्टिंग पर मिलियन अभी हमारा जो सेंसर्स के हिसाब से पॉपलेशन 44 लाक्स है उसको अगर हम 50 लाक्स बिगिन है तो अभी के हिसाब से पर मिलियन जो है वो 2000 टेस्टिंग हम लोग कर रहे हैं जो पूरे भारत वर्ष में कोई भी सिटी के कंपेरिशन में हम लोगों का जो है वान अब दा हाइस्ट टेस्टिंग सिटी वो सूरत ह है जो क्वारंटाइन है अभी होम क्वारंटाइन 2258 लोग है जो प्राइबेट में क्वारंटाइन है वो जीरो है और जो टोटल क्वारंटाइन है वो 2793 लोग को वहां क्वारंटाइन हुए हैं 553 लोग ऐसे हैं जो हमारे कॉर्परेशन के दूसरे जोन्स में जो विकेंद प्रिकरन क्वारिंटाइन का system किया गया है उसमें 535 लोग है और कुल हमारे zone में 9 क्वारिंटाइन centers बनाये गया हैं तो यह जो क्वारिंटाइन centers है यह क्वारिंटाइन centers अभी हमने यह निन्ना ही किया था कि जहां जिसका घर पे separate वेवस्ता हो सकता है उस खर पे उनका अगर separate toilet और separate room का विवस्ता है तो वो quarantine हो सकते हैं ऐसे ही आज एक नया जो ministry of health family welfare से नया guideline आया है उसके मुताबिक अगर कोई positive asymptomatic patient है और उनके घर पे ये विवस्ता है उनके घर पे अलग room और अलग toilet की विवस्ता है और social distancing और mask यूज़ करके उस संपुन रूप से अगर home management, home isolation हो सकता है तो इसका प्रावधान किया गया है आज के बाद जो लोगों का positive होगा बट asymptomatic case होगा और उनके घर में रहने के लिए विवस्ता तंत्र होगा तो उस case में हम asymptomatic patient को भी home isolation करेंगे लेकिन उनके साथ एक medical officer को link करेंगे और medical officer के साथ साथ हर zone में एक ambulance dedicated ambulance के भी विवस्ता होगा और अगर जरूरत पड़े तो उनको shift hospital में किया जा सकता है ऐसे प्रावधान आगे के दिनों में भी होगे उसके लिए जो निती है वो निती आज के बाद ये आगया है और आज के बाद अगर कोई asymptomatic case मिला तो उस case में हम ये नया guideline का follow करेंगे और जो slum और slum like areas हैं उसमें ये सक्य नहीं होगा इसके लिए जो हमारा COVID care center समरस में है उसको हम continue करेंगे और COVID care center में जो जहां ये social distancing, mask और self isolation possible नहीं है तो उस case में COVID care center का उपयोग होगा हमारे जो active और passive surveillance के हिसाब से अभी तक जो ARI के case मिल रहे हैं उसके उपर testing का हमारा strategy बन रहा है आज हम लोग जो areas पूरे हम लोगों को लगता है कि उसमें cases नहीं हो उस हिसाब से भी हमने कुछ areas select किये हैं और ये पूरा जो red zone, orange zone और green zone उसको completely एक लोगों की सम्मुक्ष रखके मैंने जैसे कल आप सब लोगों से बात किया था कि जो red और orange और green zone उसमें कैसे conversion होगा उसको कैसे change किया जा सकता है लोगों के द्वारा क्या-क्या actions हमको अपेक्षित है इसके basis पर ये red, orange और green zone change हो सकता है आपको बताएं कि हमको अभी आपको पता है कि dialysis होता है दूसरे भी bloods के जो ये areas में खास करके हमको blood जो transfusion है उसके लिए भी blood की जरूरियात होता है तो अभी lockdown के कारण जो blood donation सक्य नहीं बन रहा है उस case में जो काफी सारे hospital में हमारे hospitals में टेलिफोनिक रूप से जो दाताएं हैं उनका list है उनको phone करके उनको प्रोटसाहिद किया जाता है और जिसके माध्यम से कल और आज हमको 55 blood unit प्राप्त हुए है जो ICDS department और शिक्षन department ये सब ये पूरा जो हमारा COVID और allied activities है उसमें engaged है जो हर जगा को disinfection और sanitization का जो बेवस्ता है वो हर positive cases के किस्सा में medical के किस्सा में crematorium समसान भूमी के किस्सा में उसको disinfection जो किया जाने का प्रक्रिया है वो अभी तक हम लोगों को 2,44,253 लीटर हमको sodium hypochloride मिला था और उससे लगभग 2,3,500 लीटर का इस्तमाल अलग अलग जगह पर किया गया है कोरोना कमांडो जो है वो उसकी ताजाद बढ़ती जा रही है ये बहुत ही अच्छा आनंद का ये समाचार है कि अभी तक सूरत के लिए 11,000 जो सिटिशन है शेहर के वो लोग बोले हैं कि वो अपने इच्छा वेक्त किये हैं कोरोना कमांडो बनने के लिए जो पॉजटिव केस सहर में जहां जहां हमको मिला है वहाँ भोजन विवस्ता धीरे धीरे हम बंद करने का सोच रहे हैं बहुत सारे किस्ताओं में ऐसा हमको मिला है कि भोजन केंदर में हमारे जो SMC के स्टाफ हैं उनमें कहीं पॉजटिव केस आया है तो उस cases में जो भोजन केंद्र में positive cases के कारण infection हुआ है उस cases में भोजन बिवस्ता हम उसको बंद करेंगे Svnit के द्वारा एक automated trolley, Robo, Spimer को hospital management के लिए भोजन बिवस्ता और दवाई का वितरन के लिए दिया गया है उसमें बहुत ही अच्छा हमको एक जो Robo प्राप्त हुआ है Svnit के तरब से हम सुकर गुजार है और उनसे हम आनन्द ये बात की है कि बहुत सारे institutions, बहुत सारे communities जो हैं आगे बढ़के सुरत-municipal corporation को काफी COVID fight के लिए मदद कर रहे हैं जो जुर्माना है social distancing के लिए आज 27 व्यक्तियों के पास है 27,200 रुपया मास्क ना पेहनने के लिए 30 व्यक्तियों से 30,500 रुपया और sanitizer का इस्तमाल ना करने के लिए 11 व्यक्तियों से 1500 रुपया और ये जो अनाज दुकाने हैं सब्जी मंडी है, सब्जी का लारी है, medical store है, दूद दई डेरी है और अलग-अलग जगह पर हमने लगभग 80,200 का जुर्माना किया गया है आपको मैं बताओं कि केंदर के टीम अभी सूरत में है और ये जो जुर्माना हुआ है, ये जो enforcement का काम सूरत Municipal Corporation के द्वारा किया गया है, उससे केंदर का टीम खुब प्रभावित हुए है और ये penalties जो है, उनको इससे confidence ये है कि आगे वाले दिनों में भी इससे हमको काफी अच्छा result मिलेगा, कोरोना को उसका virus जो है, उसको संक्रमित होने से हमको ये जो जुर्माना है और enforcement का कामगिरी है, इससे हमको सफलता प्राप्त होगे। अभी तक सूरत मुन्सपुल कॉर्परेशन को ये COVID fight के लिए लोगों ने नाना की ये रूप से मदद भी किया है, उससे अभी तक 4,45,0,42,891 रुपया का योगदान लोगों के द्वारा प्राप्त हुआ है। भोजन बिवस्ता अगर देखेंगे तो अभी 8,83,450 फूड पैकेट का वितरण आज के दिन में हुआ है। और ये जो बिवस्ता है, इसमें हमने अक्षे पात्र के मारफत 1,09,000, हमारे अलग-अलग एजन्सी के मारफत 78,000 और ऐसे अलग-अलग NGOs के तरफ से लगभग 6,00,000 जितने फूड पैकेट्स की अरेंचमेंट किया गया है। ये संपूर्ण जो कामगिरी है, ये काफी बहुत बड़े पैमाने पर किया जा रहा है। हम चाहते हैं कि आगामी दिवसों में ये जो वेवस्ता ही, ये वेवस्ता धीरे-धीरे लोग ड्राय राशन के तरफ चलें और काफी आगे वालो दिनों में भी इसको लेके कोई भी इंफेक्शन ना हो इसके लिए जो भी करना होगा, वो सुरत मुनस्पल कॉर्परेशन के द्वारा किया जाएगा। मैं कल आपको इंफेक्शन कंट्रोल मेजर्स उसमें जो मेडिकल स्टाफ हैं, जो हमारे सुरत मुनस्पल कॉर्परेशन के स्टाफ हैं, जो हमारे पुलीस के स्टाफ हैं और जो सरकारी, करमचारी, अधिकारी जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनको क्या-क्या इंफेक् कल ज्यादा फोकस करूंगा आज के लिए आपने हमको सुना उसके लिए आभार वेक्थ करके धन्यबाद के लिए इन्यबाद